Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं टारगेट LT Commission 2022। इससे पहले हमने इसी प्रकार की एक सीरीज चलाई थी टारगेट LT Commission 2021। जो 2021 की प्लेलिस्ट है वो भी आपको इस चैनल में मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर आप उसे भी विजिट कर सकते हो। वहाँ से पिछली बार जो कमीशन हुआ था वो से प्रश्न उसमें रिपीट हुए थे, इसलिए आपको उसको भी देखना है और जो अब ये सीरीज चला रहे हैं आपको इसको भी देखना है, ठीक है ना। ये आपकी परीक्षा के लिए लाभदायक होगी, इसलिए आपके लिए ये महत्वपूर्ण साबित होगी। तो चलिए करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। तो जो ये आज का पाठ रहेगा, ये क्लास रहेगी, ये रहेगी काव्यशास्त्र पर आधारित। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। पहला जो पॉइंट है यहाँ पर, जो भरत मुनि है, इनका समय पूछा जाता है कि इनका समय किस शताब्दी का रहा है, तो ये दूसरी या तीसरी तीसरी शताब्दी से संबंधित रहे हैं और इनकी जो रचना थी इसका नाम है नाट्यशास्त्र। या तो आप इसे कह सकते हैं ये भारतीय या संस्कृत काव्यधारा की प्रथम रचना है नाट्यशास्त्र, ठीक है। महत्वपूर्ण रचना है, परीक्षा में अक्सर पूछी जाती है कि जो नाट्यशास्त्र है किसकी रचना है, तो ये भरतमुनि की रचना हो जाएगी और जो भरतमुनि है इनका समय हो जाएगा दूसरी या तीसरी शताब्दी। कई जगह आपको दूसरी मिल जाएगा, कई जगह तीसरी शताब्दी मिल जाएगा। आगे हैं भामह और इनका समय है छठी शताब्दी, ठीक है। इसके पश्चात जो इनकी प्रमुख रचना थी काव्य अलंकार, काव्य अलंकार इनकी प्रमुख रचना है और इनका समय है छठी शताब्दी और ये है भामह जी। इसी के साथ आपको बता दूं इनका संबंध रहा है अलंकार से, अलंकार से इनका संबंध रहा है और जो भरतमुनि थे इनका संबंध रस से रहा है। भरतमुनि रस से संबंधित थे और जो भामह है ये काव्य अलंकार से संबंधित है या अलंकार से संबंधित है, काव्य अलंकार इनकी रचना हो जाएगी। इसके पश्चात है दंडी, ये जो संस्कृत काव्य के हैं तीसरे प्रमुख रचनाकार माने जाते हैं। इनका समय है सातवीं शताब्दी और जो इनकी रचना है काव्य आदर्श, काव्य आदर्श इनकी रचना है, इनका समय सातवीं शताब्दी है। और जो ये कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि किस संप्रदाय से संबंधित थे, ये अलंकारवादी आचार्य माने जाते हैं, इसका भी आपने ध्यान रखना है। इसके पश्चात है उद्भट और इनका समय समय है नौवीं शती और इनकी रचना भी हो जाएगी काव्य अलंकार और ये भी अलंकारवादी आचार्य माने जाते हैं। आगे है बामन, ये भी महत्वपूर्ण आचार्य माने जाते हैं। इनका समय है आठवीं से नौवीं शती के बीच में और जो इनकी रचना है काव्य अलंकार सूत्रवृत्ति। क्या है दोस्तों? काव्य अलंकार सूत्रवृत्ति नामक इनकी प्रमुख रचना है। किनकी? बामन की रचना हो जाएगी ये। और इनका समय, इनका संप्रदाय पूछा जाता है, इनका संप्रदाय कौन सा है? इनका संप्रदाय हो जाएगा रीति संप्रदाय से ये संबंधित रहे हैं या रीति संप्रदाय का प्रवर्तन इन्होंने किया है। आगे हैं रुद्रट, इनका समय रहा है नौवीं शती और जो इनकी रचना है, इनकी रचना का नाम भी काव्य अलंकार हो जाएगा और यह भी अलंकारवादी आचार्य माने जाते हैं। तो जो जो कुछ मैं महत्वपूर्ण रचना आपको बता रहा हूँ या जो तथ्य बता रहा हूँ आपको कहीं पर नोट करने हैं, आपको इस तरह के नोट्स बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। ये अपने नोट्स में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आपको इसका लाभ हो सके। आगे हो जाएंगे शंकुक। इनका समय भी नौवीं शती माना जाता है। इसके पश्चात महत्वपूर्ण हो जाएंगे आनंदवर्धन। इनका समय क्या है? इनका समय भी नौवीं शती हो जाएगा और जो इनकी रचना है कैसी है, यह है ध्वन्यालोक। इनकी रचना हो जाएगी ध्वन्यालोक, या आप इन्हें कह सकते हैं कि ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तन आनंदवर्धन के द्वारा किया गया था और इसी के साथ ये रसवादी कवि या आलोचक भी रहे हैं। जितने भी ध्वनिवादी संप्रदाय थे या ध्वनि संप्रदाय को मानने वाले आचार्य थे, ये साथ साथ में रसवादी भी थे, इसका भी आपने ध्यान रखना है। आगे हैं राजशेखर। इनका समय 880 से लेकर 920 के आसपास रहा है, या आप दसवीं शती इन्हें कह सकते हैं, इनका समय दसवीं शती का है। और जो इनकी प्रमुख रचना है काव्य मीमांसा, क्या है? राजशेखर। इनका समय दसवीं शती रहा है। काव्य मीमांसा इनकी रचना हो जाएगी और यह भी अलंकारवादी आचार्य रहे हैं। इसके पश्चात आगे हैं धनंजय। तो जो धनंजय हैं इनका समय भी दसवीं शती है और इनकी जो रचना है यह है दशरूपक। याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है दशरूपक किसकी रचना है, धनंजय की रचना हो जाएगी दशरूपक। और जो अगला महत्वपूर्ण पॉइंट है, ये ध्वनि विरोधी आचार्य माने जाते हैं। तो ये पहले यहाँ पर आचार्य आए हैं जो ध्वनि विरोधी हैं, धनंजय इनका नाम है। आगे है भट्टनायक। जो भट्टनायक है इनका समय है दसवीं शती और इसी के साथ जो महत्वपूर्ण इनकी देन है, साधारणीकरण की देन भट्टनायक के द्वारा दी गई है, इसका भी आपने ध्यान रखना है। आगे है भट्टलोलट। जो भट्टलोलट है इनका समय भी नौवीं से दसवीं शती के मध्य माना जाता है। अगर आप भरत मुनि के जो रस निष्पत्ति के ऊपर अगर चर्चा कभी करेंगे तो सबसे ऊपर भट्ट लोलट का नाम आता है। इन्होंने जो उत्पत्तिवाद की स्थापना की थी भट्ट लोलट के द्वारा, इसको भी आपने याद रखना है। इसके पश्चात अगले महत्वपूर्ण रचनाकार हैं या आचार्य हैं अभिनव गुप्त। तो जो अभिनव गुप्त हैं इनका समय दसवीं से लेकर ग्यारहवीं शती के मध्य को माना जाता है। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं अभिनव भारती, लोचन और इसके पश्चात है तंत्रालोक, काव्य कौतुम्ब। कुछ एक रचना है अभिनव भारती, लोचन, तंत्रालोक, काव्य कौतुब, ये इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं। इसी के साथ ये ध्वनिवादी आचार्य माने जाते हैं। जो आनंदवर्धन थे इन्हीं के ये शिष्य माने जाते हैं या इनकी परंपरा को इन्होंने आगे किया था। इसी के साथ ये रसवादी आचार्य भी माने जाते हैं, इसका भी आपने ध्यान रखना है। कई बार ये पूछा जाता है कि जो अभिनव भारती रचना है ये किस शास्त्र की टीका मानी जाती है, तो ये नाट्य शास्त्र की टीका मानी जाती है अभिनव भारती। ठीक है, आगे है कुंतक। तो जो कुंतक है इनका समय माना जाता है दसवीं शती या ग्यारहवीं शती के मध्य को, और इनकी जो प्रमुख रचना है यह है वक्रोक्ति जीवितम। क्या है? वक्रोक्ति जीवितम या वक्रोक्ति जीवित आप इसे कह सकते हैं, ये इनकी रचनाएं हो जाएंगी। आगे हैं भोजराज। तो जो भोजराज हैं इनका समय है ग्यारहवीं शती। इसके पश्चात जो इनकी प्रमुख रचनाएं हो जाएंगी सरस्वती कंठाभरण और श्रृंगार प्रकाश। याद रखिएगा, सरस्वती कंठाभरण और श्रृंगार प्रकाश किसकी रचना होगी? आचार्य भोजराज की। और इनका समय क्या है? दसवीं शती इनका समय है। इसके पश्चात है महिम भट्ट। इनका समय क्या है? ग्यारहवीं शती, ग्यारहवीं शती का मध्यकाल। इनकी जो प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं? व्यक्ति विवेक और एक ही इनकी रचना मानी जाती है व्यक्ति विवेक। इसी के साथ ये ध्वनि विरोधी आचार्य माने जाते हैं। कौन है ये? महिम भट्ट। और इनकी रचना क्या है? व्यक्ति विवेक। और इनकी जो विशेषता क्या है? ये ध्वनि विरोधी आचार्य थे। इससे पहले एक कवि थे, क्या नाम है उनका? धनंजय। और दूसरे ये हो गए महिम भट्ट। ये दो ध्वनि विरोधी या रस विरोधी कह सकते हैं आप इन्हें। अगले हैं क्षेमेंद्र। तो जो क्षेमेंद्र है इनका समय है ग्यारहवीं शती उत्तरार्ध और इनकी जो प्रमुख रचना है औचित्य विचार चर्चा, कवि कंठाभरण, सुवृत्त तिलक, दशावतार चरित। क्या है? औचित्य विचार चर्चा, कवि कंठाभरण, सुवृत्त तिलक, दशावतार चरित। ये आचार्य क्षेमेंद्र की रचनाएं हो जाएंगी और इनका समय है ग्यारहवीं शती। इसके पश्चात है मम्मट। तो जो मम्मट है ये भी महत्वपूर्ण कवि हो जाएंगे। इनका समय है ग्यारहवीं शती उत्तरार्ध और इनकी रचनाएं हैं काव्य प्रकाश। क्या है? काव्य प्रकाश। ये परीक्षा में बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। काव्य प्रकाश किसकी रचना है? ये मम्मट की रचना हो जाएगी। आगे हैं जयदेव। कई बार पूछा जाता है कि जो जयदेव है इनका संबंध कहाँ से है? मिथिला से इनका संबंध है। इनका संबंध इनका मिथिला से है और इनका समय है तेरहवीं शती, याद रखिएगा ये। इनकी जो प्रमुख रचना है चंद्रालोक, जो चंद्रालोक है इनकी प्रमुख रचना मानी जाती है, कई बार इसे परीक्षा में पूछा जाता है। इसके पश्चात ये भी पूछा जाता है ये किस अलंग किस संप्रदाय से संबंधित थे, ये अलंकार संप्रदाय से संबंधित रहे हैं। आगे हैं भानु मिश्र, इनका समय भी समय इनका तेरहवीं शती रहा है और जो इनकी प्रमुख रचना है रसमंजरी और रसतरंगिनी, ये दो इनकी प्रमुख रचना है, रसमंजरी और रसतरंगिनी भानु मिश्र की रचनाएं हो जाएंगी। आगे है आचार्य विश्वनाथ, इनका समय चौदहवीं शती है। आचार्य विश्वनाथ इनका समय है चौदहवीं शती, ठीक है। और इनकी जो प्रमुख रचना है साहित्य दर्पण, बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, शायद जो इस बार का कमीशन था वहाँ पर ये रचना पूछी गई थी। साहित्य दर्पण किसकी रचना है? आचार्य विश्वनाथ की साहित्य दर्पण रचना हो जाएगी और इनका समय चौदहवीं शती हो जाएगा। और जो काव्यशास्त्र में अंतिम कवि आते हैं वे हैं जगन्नाथ, क्या है जगन्नाथ, और इनका समय है सत्रहवीं शताब्दी, सत्रहवीं शताब्दी का मध्य। और इनकी जो प्रमुख रचना है रस गंगाधर, ये भी है इम्पॉर्टेंट, याद रखिएगा इसे।